मैं बार बार आगरे करता हूँ कि 22 को यहाँ पहुंचने का प्रयास हम न करें कुछी लोगों को निमंत्रन गया है वे लोग आएंगे और 23 के बाद सारे देश वास्यों के लिए आना बड़ा सरल हो जाएगा मैं पूरे देश के 140 करोर देश वास्यों को अयोध्या की इस पवित्र भूमी से प्रांथना कर रहा हूँ अयोध्या की प्रभुराम की नगरी से प्रांथना कर रहा हूँ मैं 140 करोर देश वास्यों को हाथ जोड़ करके प्रांथना कर रहा हूँ कि आप 22 जनवरी को जब अविध्धा में प्रभुराम विराजमान हो अपने घरों में भी स्री राम जोती जलाएं दिपावली मनाएं 22 जनवरी की शाम पूरे हिंदुस्तान में जगमग जगमग होनी चाहिए लेकिन साथ ही मेरे सभी देशवासियों से एक कर्वद्ध प्रात्रा और भी है हर किसी की इच्छा है कि 22 जनवरी को होने वाले आयोजन का साच्छी बनने के लिए वो स्वयम आयोध्या है लेकिन आप भी जानते हैं कि हर किसी का आना संबव नहीं है आयोध्या में सबका पहुंतना बहुत मुश्किल है और इसलिए सभी राम भक्तों को देश भर के राम भक्तों को उत्तर प्रदेश के विशेश करके राम भक्तों को मेरा हाथ जोड़ करके प्रणाम के साथ प्रार्तना है मेरा आग्रह है कि 22 जनवरी को एक बार वीदी पुर्वक कारकम हो जाने के बाद तेश तारी के बाद अपनी सुभीता के अनुसार वो अयोध्या आए अयोध्या आने का मन 22 तारी को न बनाए प्रभु राम जी को तकलीव हो ऐसा हम भक्त कभी कर नहीं सकते हैं प्रभु राम जी पधार रहे तो हम भी कुछ दिन इंतजार करें साड़े 500 साल इंतजार किया है कुछ दिन और इंतजार की कि और इसलिए सुरक्षा की लिहाद से व्यवस्ता के लिहाद से मेरी आप सबसे बार-बार प्रार्थना है कि कृपा करके क्योंकि आप प्रभु राम के दर्शान है उद्याकान नव्य भव्य दिव्य मंदिर आने वाली सदियों तक दर्शन के लिए उपलब्त है आप जन्रवरी में आए फरवरी में आए मार्च में आए एक साल के बाद आए दो साल के बाद आए मंदिर है और इसलिए 22 जन्रवरी को यहां पहुंचने के लिए वीड़भार करने से आप बचिये ताकि यहां जो व्यवस्ता है मंदिर के जो व्यवस्तापक लोग हैं मंदिर का जो ट्रस्ट है हमें इतना पवित्र काम उन्होंने किया है इतनी मेहनत करके किया है पिछले 3-4 साल से दिन रात काम किया है उनको हमारी तरब से कोई तकलिफ नहीं होनी चाहिए और इसलिए मैं बार बार आगरे करता हूँ कि 22 को यहां पहुंचने का प्रयासम न करे कुछी लोगों को निमंत्रन गया है वे लोग आएंगे और 23 के बार सारी देश वास्यों के लिए आना बड़ा सरल हो जाएगा